हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग Story बताने जा रहा हूं। तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। एक बार दो स्त्रियां एक बच्चे के लिए झगड़ रही थी। तो सबसे पहले यह किस टेंस में है? पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में। जैसे मैं पढ़ रहा था, I was reading, यानी कि इसमें वाज वर प्लस वर में आईएनजी फॉर्म लगता है। कौन झगड़ रहे थे? दो स्त्रियां। तो यह क्या है? सब्जेक्ट। तो दोस्तों यहां पर लिखेंगे वंस टू वीमेन, इसे पढ़ते हैं वीमेन और सिंगुलर फॉर्म को पढ़ते हैं वुमन। वुमन वीमेन, एक से अधिक है वर यूज कर देंगे। फाइटिंग ओवर अ चाइल्ड, यानी कि एक बच्चे के लिए झगड़ रही थी, उसे पाना चाहती थी। और फाइट फॉर समथिंग का अर्थ हो जाएगा किसी चीज के लिए लड़ना। जैसे I am fighting for justice, मैं न्याय के लिए लड़ रहा हूं। और फाइट ओवर समथिंग यानी किसी चीज को हासिल करने के लिए लड़ना। आप चाहें तो क्वारल का भी यूज कर सकते हैं। Once two women were fighting over a child, प्रत्येक स्त्री यह दावा कर रही थी कि वही उस बच्चे की असली मां है। यहाँ प्रत्येक की जगह दोनों स्त्री बेटर रहेगा। बोथ ऑफ देम या फिर both the women were claiming that she was the real mother of the child. और यहाँ पर है, है लेकिन यहाँ पर was use करेंगे क्योंकि दैट से पहले सेंटेंस पास्ट फॉर्म में है तो दैट के बाद भी पास्ट फॉर्म ही आएगा। Both the women were claiming that she was the real mother of the child. हालांकि दोनों क्लेम कर रही थी तो यहाँ पर आप दे का यूज कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर वर का यूज करना पड़ेगा। They were the real mother of the child, क्योंकि यहाँ पर बोथ ऑफ देम या बोथ द वीमेन है, प्लूरल फॉर्म में है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं ईच ऑफ देम यानी कि उनमें से प्रत्येक, तब शी बिल्कुल बेटर रहेगा। Each of them was claiming, तब यहाँ पर वॉज हो जाएगा क्योंकि ईच हमेशा सिंगुलर फॉर्म में रहता है। Each of them was claiming that she was the real mother of the child. जब किसी तरह झगड़ा नहीं सुलझा तो लोगों ने उन दोनों को न्यायाधीश के सामने पेश किया। तो यहाँ पर लिखेंगे when the dispute was not resolved, किसी तरह somehow, तो लोगों ने उन दोनों को न्यायाधीश के सामने पेश किया। People presented both of them, यानी कि उन दोनों को न्यायाधीश के सामने, जज के सामने, के सामने के लिए भी हम लोग बिफोर का यूज करते हैं। बिफोर द जज, बिफोर का दो अर्थ होता है, एक होता है के पहले और किसी के सामने को भी बिफोर कहते हैं। जैसे क्या तुम यह मेरे पिताजी के सामने कह सकते हो, can you say this before my father. When the dispute was not resolved somehow, people presented both of them before the judge. न्यायाधीश ने ध्यानपूर्वक दोनों की दलीलें सुनी। The judge listened to the arguments of both, ध्यानपूर्वक carefully. The judge listened to the arguments of both carefully. न्यायाधीश के लिए भी यह निर्णय करना मुश्किल हो गया कि बच्चे की असली मां कौन थी। तो यहां पर लिखेंगे even the जज found it difficult to decide who was the real mother. इसे इस तरीके से लिखना बेटर रहेगा, who the real mother was. Even the judge found it difficult to decide who the real mother was. न्यायाधीश ने बहुत सोच विचार किया, आखिरकार उसे एक उपाय सूझा। The judge thought a lot. At last, आखिरकार, he thought of a solution. The judge thought a lot. At last, he thought of a solution. उसने अपने कर्मचारी को आदेश दिया, इस बच्चे के दो टुकड़े कर दो और एक एक टुकड़ा दोनों स्त्रियों को दे दो। तो यहां पर लिखेंगे ही ऑर्डर्ड हिज एम्प्लॉई, या फिर आप मैन भी लिख सकते हैं। ही ऑर्डर्ड हिज मैन, इस बच्चे के दो टुकड़े कर दो। Cut this child into two pieces and give one piece to both the women. He ordered his man, cut this child into two pieces and give one piece to both the women. न्यायाधीश का आदेश सुनकर उनमें से एक स्त्री ने धाड़ मारकर रोते हुए कहा। तो यहां पर लिखेंगे हियरिंग द जज ऑर्डर, उनमें से एक स्त्री ने, one of the women cried bitterly, यानी कि बहुत ज्यादा रोना, और कहा एंड सेड, नहीं नहीं, नो नो, ऐसा जुल्म मत करो, डोंट कमिट सच एट्रोसिटीज। एट्रोसिटी यानी कि एक तरह से अत्याचार। तो काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है, आप लोग नोट कर लीजिए। दया करो सरकार, have mercy my lord. Hearing the judge's order, one of the women cried bitterly and said, No, no, don't commit such atrocities. Have mercy, my lord. भले ही यह बच्चा इसी स्त्री को दे दो, लेकिन मेरे लाल को जिंदा रहने दो। मैं बच्चे पर अपना दावा छोड़ देती हूँ। भले ही, even if you give this child to this woman, but let my son live alive. Alive नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा, लीव का अर्थ ही हुआ जिंदा रहना। But let my son live, आप अलाइव लिख भी सकते हैं। मैं बच्चे पर अपना दावा छोड़ देती हूँ। I give up my claim over the child. Even if you give this child to this woman, but let my son live, I give up my claim. पर दूसरी स्त्री कुछ नहीं बोली। But the other woman did not say anything. वह चुपचाप यह सब देखती रही। She kept watching all this silently. But the other woman did not say anything. She kept watching all this silently. अब चतुर न्यायाधीश को मालूम हो गया था कि बच्चे की असली मां कौन है। तो यहां पर लिखेंगे now the clever जज had come to know. Come to know का अर्थ होता है पता चलना। बच्चे की असली मां कौन है। Who the real mother of the child was. दोस्तों बीच में who where आ जाने से हम लोग हेल्पिंग वर्ब को बाद में कर देते हैं, जैसे what your name is, where you live, इस तरीके से। यहाँ वॉज ही लिखना बेटर रहेगा क्योंकि जो मेन वर्ब है एक तरह से पास्ट में ही है, हो गया था। हैड भी पास्ट को ही दिखाता है, had come to know. Now the clever जज had come to know who the real mother of the child was. उसने बच्चा उस स्त्री को सौंप दिया जो उस पर अपना दावा छोड़ने के लिए तैयार थी। सौंपना यानी कि हैंड ओवर करना, तो यहां पर लिखेंगे he handed over the child to the woman जो हु तैयार थी, वॉज रेडी अपना दावा छोड़ने के लिए, to give up her claim, उस पर यानी कि ओवर द बेबी आप लिख सकते हैं। बहुत छोटा बेबी रहने पर ईट का भी यूज किया जाता है। He handed over the child to the woman who was ready to give up her claim. यहीं तक फुल स्टॉप दे देंगे, बस हो जाएगा। He handed over the child to the woman who was ready to give up her claim. उसने दूसरी स्त्री को जेल भेज दिया। He sent another women to jail. यह सिंपल पास्ट टेंस में है, सेंड से सेंट बन जाएगा verb to. He sent another woman to jail. शिक्षा यानी मोरल क्या है? सच्चाई की सदा विजय होती है। Truth always wins. Truth always wins. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ जरूर लिख दीजिएगा और आप चाहें तो कुछ रुपयों की सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं। All right friends, thanks for watching, have a great day.